दोस्तों, फिट रहना कौन नहीं चाहता है? हम सभी चाहते हैं कि हम फिट रहें, हेल्दी रहें और हमें कोई बीमारी ना हो। लेकिन अक्सर लोगों के अंदर एक मिसकॉन्सेप्शन होता है और वो ये कि जितने भी nutritious foods हैं या हेल्दी डाइट है, ये बहुत ज़्यादा फैंसी होती है और बहुत महंगी होती है, और इसी वजह से अक्सर लोग अपने इस फिट रहने की टारगेट को बीच में ही छोड़ देते हैं। अगर ऐसा आपके साथ भी हो रहा है तो आज इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे फूड्स के बारे में बताने वाला हूं जो कि बहुत सस्ते हैं, लेकिन आपको वो सारे गुण, वो सारे फ़ायदे पहुंचाते हैं जो कि महंगे से महंगे फूड्स आपको दे सकते हैं, जिनसे आप एक्सपेक्ट करते हैं ये सभी फ़ायदे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. दोस्तों, एक हेल्दी और न्यूट्रिशियस डाइट को महंगा होना चाहिए ऐसा ज़रूरी नहीं है। वैसे इस वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देता चलूं और वो ये कि मैं महंगे फूड्स के अगेंस्ट नहीं हूं। ऐसा नहीं है कि सारे के सारे महंगे फूड्स आपको बिल्कुल छूना ही नहीं चाहिए। बहुत सारे ऐसे महंगे फूड्स भी हैं जो कि बहुत हेल्दी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एवोकेडो एक ऐसा फ्रूट है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का होता है, बहुत सारे फ़ायदे आपको देता है, लेकिन एट द सेम टाइम बहुत ज़्यादा महंगा भी होता है। इसी तरह से किनोवा एक बहुत अच्छा ग्रेन है जो कि मैं अक्सर आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ। ये भी काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है, लेकिन न्यूट्रिशन वाइज बहुत ही बढ़िया चीज़ है। तो अगर आप एफोर्ड कर सकते हैं तो नो डाउट आप ये महंगे फूड्स भी खाइए, इनमें भी बहुत सारे गुण आपको मिलते हैं, बहुत फ़ायदे आपको मिलते हैं। लेकिन अगर आपका इतना बजट नहीं है, आप इनको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तब भी आपको घबराने की या निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फूड्स हैं जो कि आपको इक्वली गुड न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं और बहुत ही सस्ते दाम में करते हैं। तो सबसे पहला फूड आइटम जो कि मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ वो है बाजरा। दोस्तों, बाजरा एक मिलेट है, यानी एक मोटा अनाज है जिसमें बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त क्वालिटी का न्यूट्रिशन पाया जाता है। बाजरे के अंदर आपको बहुत हाई क्वालिटी के प्रोटीन्स, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम और बहुत सारा फाइबर मिलता है। और ये फाइबर दो तरह का होता है, सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल। अगर आप बाजरे को रेगुलरली खाने लगते हैं रोटी बना के, तो उससे आपके अंदर कभी भी खून की कमी नहीं होगी, कभी भी आपकी हड्डियां जो हैं वो कमज़ोर नहीं होंगी। और इसके अंदर जो है वो कार्ब्स की क्वांटिटी काफ़ी कम होती है इन कंपैरिजन टू गेहूं। तो अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक बहुत ही बढ़िया ये ऑप्शन होता है। इसको खाने से आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होता है और डाइजेशन भी आपका अच्छा बना रहता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि काफ़ी ज़्यादा सस्ता ये होता है। अगर आप बाजरे को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो अक्सर इसकी रोटी बना के खाई जाती है, तो आप रोज़ाना इसकी रोटियां सुबह शाम खा सकते हैं।
आप अगर प्योर बाजरे की रोटी नहीं खाना चाहते हैं या अगर इससे आपको गर्मी होती है, क्योंकि बाजरा थोड़ा सा गर्म होता है मिजाज में, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, आप इसके आटे को गेहूँ के आटे में भी मिला सकते हैं टेन इस टू टू के रेशियो में, यानी दस हिस्से आप गेहूँ का आटा ले लीजिए और उसमें दो हिस्से अगर आप बाजरे का आटा मिला देंगे तो उससे आपको काफ़ी अच्छे फ़ायदे भी मिलेंगे, आपको टेस्ट भी अच्छा लगेगा और आपके अंदर गर्मी या इस तरह की दूसरी प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी। दोस्तों, दूसरा फूड आइटम जो कि काफ़ी सस्ता है और बहुत ही न्यूट्रिशियस है वो है बनाना, यानी कि केला। दोस्तों, केला काफ़ी सस्ता होता है, बारह महीने मिल जाता है आपको, हर एक एरिया में मिल जाता है और आप इसको कहीं भी किसी भी तरह से आराम से खा सकते हैं। इनफैक्ट जब मैं स्टूडेंट था और मैं पढ़ा करता था, मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था, तो उस समय मैं अपने हॉस्टल के बाहर रोज़ाना जाके सुबह को नाश्ते में केले ज़रूर खाया करता था, क्योंकि मुझे पता था कि इन केलों के अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशन है और क्योंकि उस टाइम पे बजट भी लिमिटेड होता था हमारा, तो ये केले हमें वो सभी न्यूट्रिशियस चीज़ें प्रोवाइड कर दिया करते थे जो कि हम रोज़ाना अफोर्ड नहीं कर सकते थे। इसी तरह से आप भी अगर चाहें तो आप रोज़ाना केले को इस्तेमाल कर सकते हैं, केले को खा सकते हैं। कहीं भी अगर आप मार्केट में जा रहे हैं, आपको भूख लगी है, कोई फ्रूट आपको लेना है, तो केले में आपको ना तो धोना है और ना कुछ और करना है, ना उसको काटना है। आराम से उसका छिलका उतारिए और उसको एंजॉय करिए और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी इसमें आपको मिल जाते हैं। केले के अंदर iron, calcium, magnesium, protein, vitamin सभी चीज़ें आपको मिल जाती हैं और बहुत सारा फाइबर भी आपको मिलता है। तो अगर आप महंगे फ्रूट्स जैसे कि कीवी या एवोकाडो को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो रोज़ाना कम से कम दो केले तो आप खा ही सकते हैं। तीसरा फूड आइटम जो कि बहुत ही ज़्यादा सस्ता है और आपको बहुत सारा अच्छा न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है वो है चने। भुने हुए चने अगर आप रोज़ाना खाते हैं तो उससे आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी का और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन मिल जाता है। जब हम बच्चे थे दोस्तों और गांव में रहा करते थे तो हमारे यहाँ पहलवानी करा करते थे लोग, दंगल हुआ करते थे और वो जो देसी पहलवान होते थे वो अपने शरीर को मजबूत बनाने के लिए, अपनी मसल्स को ग्रो करने के लिए भुने हुए चने खूब सारे खाया करते थे। तो हम उस टाइम सोचते थे कि ये इतने सारे चने क्यों खा रहे हैं। अब जाके समझ में आता है कि वो चने इसलिए खाया करते थे कि ताकि उनको जो प्रोटीन है वो मिल सके। और क्योंकि गांव देहात में इतना बजट होता नहीं था, रोज़ाना वो लोग चिकन फ़िश वगैरह नहीं खा सकते थे, उस टाइम पे प्रोटीन शेक्स भी नहीं होते थे, तो चने ही एक मात्र ऐसी चीज़ थी जो कि आपको अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन प्रोवाइड कर सकता था। आप भी अगर रोज़ाना चनों को खाते हैं तो उससे आपको आयरन, विटामिन्स, कैल्शियम, प्रोटीन और बहुत सारा फाइबर मिल जाएगा। और इसके साथ साथ चने जो होते हैं डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी सेफ़ होते हैं, तो डायबिटिक पेशेंट्स भी आराम से इनको खा सकते हैं, शुगर भी इनसे नहीं बढ़ती है और इसको खाने से आपका कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स भी नहीं बढ़ता है, जो कि चिकन या फिश से अगर आप प्रोटीन लेते हैं तो उससे बढ़ सकता है। दोस्तों, जब बात चल रही है न्यूट्रिशन की तो लगे हाथ मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के बारे में भी बताता चलूँ। ये सप्लीमेंट जो आज मैं आपको बता रहा हूँ ये कोई आम सप्लीमेंट नहीं है। बेसिकली ये एक कॉम्बो पैक है जिसमें आपको दो प्रोडक्ट्स मिलते हैं। एक है फाइटिका विटा 365 टैबलेट और एक है फाइटिका 1000 कैप्सूल। इन दोनों ही सप्लीमेंट्स की 30-30 पिल्स आपको इस पैकेज के अंदर मिलती हैं, यानी पूरी एक महीने ये पैकेज चलता है। दोनों में से एक एक गोली आपको दिन में एक टाइम लेनी होती है, नाश्ता करने के या दोपहर का खाना खाने के आधा घंटे के बाद। इसको आप पानी से ले सकते हैं रोज़ाना या फिर दूध से भी इसको आप ले सकते हैं।
फाइटिका विटा 365 जो है ये बेसिकली एक मल्टीविटामिन सप्लीमेंट है जिसमें आपको विटामिन्स, मिनरल्स और बाकी दूसरे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं और इसके साथ साथ इसमें आपको अश्वगंधा, जिनसिंग और ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट जैसी कुछ जड़ी बूटियां भी मिलती हैं, इनके एक्सट्रैक्ट भी मिलते हैं जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। एक बहुत ही बढ़िया यूएसपी जो इस मल्टीविटामिन सप्लीमेंट की है वो ये कि इसमें इन सभी चीज़ों के साथ साथ आपको प्रोबायोटिक्स भी मिलते हैं जो कि आपकी गट हेल्थ को, आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करते हैं और आपको बहुत सारी बीमारियों से भी बचाते हैं, आपकी इम्यूनिटी को भी एनहांस करते हैं। ओमेगा 1000 की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली ये एक ओमेगा थ्री फैटी एसिड का सप्लीमेंट है, एक ऐसा कैप्सूल है जिसमें आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स, डीएचए और ईपीए की फॉर्म में मिलते हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के बहुत सारे फायदे होते हैं, इस पे मैंने एक पूरी डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई हुई है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, उससे आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के बारे में अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो ये आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन को कम कर देते हैं, आपकी हार्ट हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स को कम करने का काम करते हैं और आपकी नसों को स्मूथ बनाते हैं। इसके साथ साथ आपके ब्रेन फंक्शन के लिए भी बहुत ज़रूरी होते हैं, आपकी आई हेल्थ को भी इम्प्रूव करते हैं, आपकी स्किन को भी इम्प्रूव करते हैं, जॉइंट हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी होते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ये दोनों सप्लीमेंट्स यानी वाइटिका विटा 365 और ओमेगा 1000 अगर आप एक साथ लेंगे तो आपको सर से लेके पाँव तक हर एक सिस्टम के लिए, हर एक सेल के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल जाएगा। आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, आपके अंदर एनर्जी भी बढ़ेगी, आपकी हार्ट हेल्थ भी अच्छी रहेगी और आपके अंदर बहुत सारी बड़ी बड़ी बीमारियां, क्रॉनिक डिजीजेज होने का जो ख़तरा होता है वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। इस सप्लीमेंट को, इस पैकेज को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं या इसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं कि इससे क्या-क्या फ़ायदे आपको होते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। कम से कम एक से डेढ़ महीना इस कॉम्बो को आप ज़रूर इस्तेमाल करिए और देखिए कि आपकी बॉडी के अंदर कितने बढ़िया इंप्रूवमेंट्स आते हैं और आपकी सेहत कितनी अच्छी रहती है। चलिए अब वापस आते हैं अपने मेन टॉपिक पर और बात करते हैं चौथे फूड आइटम की। दोस्तों, चौथा फूड आइटम जो कि मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूं वो है पालक। पालक एक ऐसी सब्जी है जो कि आपको 12 महीने बहुत ही आराम से मिल जाती है और काफ़ी रीजनेबल रेट्स पर मिल जाती है। पालक के अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशन पाया जाता है। मेनली चार ऐसी चीज़ें हैं जो कि इसके अंदर पाई जाती हैं और जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। पहली चीज़ है आयरन, दूसरी चीज़ है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, तीसरी है विटामिन ए और चौथी है विटामिन के। आयरन आपकी बॉडी के अंदर खून की पूर्ति करता है, विटामिन ए आपकी आंखों के लिए और आपकी बॉडी के दूसरे सिस्टम्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। विटामिन के जो है ये आपके दिल की सेहत के लिए और आपकी बोन्स एंड जॉइंट्स के लिए ज़रूरी होता है, इनको बहुत सारी अलग अलग बीमारियों से बचाता है। और इसके साथ साथ जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है ये आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करता है और आपके मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आप ज़्यादा ताकतवर महसूस करते हैं।
तो इन शॉर्ट अगर आप पालक को इस्तेमाल करेंगे तो ये सारे फ़ायदे आपको मिलेंगे और ज़्यादा पैसे भी आपके खर्च नहीं होंगे। दोस्तों, अक्सर हम लोग पालक को खाते हैं सब्ज़ी बनाकर और इस सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस में हम सबसे पहले पालक को काटते हैं, फिर उसको धोते हैं और उसके बाद उसकी सब्ज़ी बनाते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली इस तरीके से अगर हम पालक को इस्तेमाल करेंगे तो उससे हमें इसके जो मेडिसिनल बेनिफिट्स हैं, जो न्यूट्रिशन है, वो नहीं मिल पाएगा। उसकी वजह यह है कि जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, ये वाटर सॉल्यूबल होता है। तो अगर आप इसके पत्तों को काटेंगे और फिर धोएंगे तो सारा का सारा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इसमें से निकल जाएगा। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि जब हम इसको तेज़ आंच पे पकाते हैं तो उससे इसके अंदर मौजूद दूसरे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो डीनेचुरेट हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं और इसकी वजह से आपको उतना फ़ायदा नहीं मिल पाता है जितना कि मिलना चाहिए। तो फिर पालक को इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है? पालक को दोस्तों अगर आप असल में न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी दूर करने के लिए या इसके फ़ायदे लेने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसको सलाद बनाकर खाइए। आप इसको काट के उसके अंदर ऊपर थोड़ा सा काली मिर्च और नमक डाल के उसको खा सकते हैं, या फिर आप इसको जो है जूस बना के या स्मूदी बना के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट फूड आइटम है मूंग की दाल। वैसे तो सारी दालें काफ़ी अच्छी होती हैं, लेकिन मूंग की दाल स्पेसिफिकली ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है क्योंकि इसके अंदर जो प्रोटीन होता है वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का होता है और ये डाइजेस्ट होने में भी आसान होती है। मूंग की दाल को मैं ख़ुद भी बहुत पसंद करता हूँ और इसको हफ्ते में दो तीन बार ज़रूर खाने की कोशिश करता हूँ। आपको भी मूंग की दाल ज़रूर लेनी चाहिए। आप चाहें तो इसको रोज़ाना भी खा सकते हैं। अगर रोज़ आपको खाने में बोर लगता है तो आप हफ्ते में कम से कम दो या तीन टाइम मूंग की दाल को ज़रूर खाएं। दोस्तों ये पांचों फूड आइटम जो आज मैंने आपको बताए हैं ये सब के सब काफ़ी रीज़नेबल रेट्स में होते हैं और न्यूट्रिशन से भरे हुए होते हैं। वैसे सिर्फ पांच ही आइटम नहीं, और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको अच्छा न्यूट्रिशन देती हैं और रीज़नेबल रेट्स में अवेलेबल हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और इसे अच्छे खासे आप लोग लाइक्स और कमेंट्स देते हैं और मुझे लगता है कि आप लोग इससे बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, तो मैं आने वाले टाइम में और भी इस तरह की वीडियोस लेकर आऊँगा जिसमें आपको दूसरे फूड आइटम्स के बारे में भी जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लाइक करिए, सभी के साथ शेयर करिए और जो आपके मन में थॉट्स हैं उनको कमेंट की फॉर्म में हमारे साथ शेयर करिए। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.